हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to cse circle. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे टेस्ट नंबर टेन, ठीक है। ये Vision ias का टेस्ट नंबर टेन है, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन हमारी टेस्ट सीरीज जो चल रही है उसी का ये अगला पार्ट है, ठीक है। तो इसका फर्स्ट पार्ट आज आपको मिल जाएगा और सेकेंड पार्ट अगला आग, अगले दिन मिल जाएगा, ठीक है इसका। और ये पूरा पॉलिटी का है, मतलब राज्य व्यवस्था है जो, उसी का पूरा का पूरा इसमें जो हमारा है। एक हम लोगों ने नाइन टेस्ट नंबर सॉल्व किया था, वो भी पॉलिटी का था। तो ये सेक्शन वाइज डिवाइड है, मतलब बटे हुए हैं, ठीक है। तो ये भी हमारा पॉलिटी का है। तो इसमें देखो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके बारे में पूरा डिस्कस किया जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट के बारे में और लोकल जो गवर्नमेंट है, ठीक है, उसी के बारे में पूरा का पूरा डिस्कशन ये होगा, ठीक है। तो आज हम फिफ्टी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके बाद जो है अगले जो भी है, अगला जो फिफ्टी है वो अगले वीडियो में सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो जो आप लोगों को जो इसका जो वीडियो है, ठीक है, इसको मिल जाएगा अगला, ठीक है। और इसके साथ साथ आप लोग क्या कीजिए, जो पुराने वीडियो हैं अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो मैंने उनकी प्लेलिस्ट बना दी है, आप मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाके सारे के सारे वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। हमारे जो दो हज़ार बीस वाले भी पूरे टेस्ट सीरीज पड़े हुए हैं Vision के, और ये इक्कीस वाली हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, ठीक है। तो और इसमें अगर आप लोग क्वेश्चन का आंसर बता पा रहे हैं, आप निकाल पा रहे हैं, तो उसका आंसर भी दिया करो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन इसमें कहा गया कि राज्य सरकार के मंत्रिमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित, जो राज्य सरकार के मंत्रिमंडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह राज्यपाल का परामर्शदात्री निकाय है, ठीक है। सेकेंड है कि यह राज्य की राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में सर्वोच्च नीति निर्धारक कार्यकारिणी है, ठीक है। और थर्ड है कि यह एक सांविधिक निकाय है, ठीक है। तो देखो ये जो कहा गया है कि मंत्रिमंडल के बारे में, तो ये सांविधिक निकाय तो नहीं है, तो ये गलत हो गया। यह एक संविधान संविधानेतर निकाय है, मतलब इसका कोई ना तो संविधान में प्रोविज़न किया गया है, ना कोई एक्ट बनाया गया है, ना कि ना ही कोई मतलब किसी नियम में इसको शामिल किया गया है, ठीक है। तो संविधान के इतर, संविधान के प्रोविज़न के इतर जो बनाई जाती हैं ये, ठीक है, उसे बोलते हैं संविधान संविधानेतर, ठीक है। जैसे कि नीति आयोग भी हमारा संविधानेतर है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया एक्स्ट्रा बॉडी हो गई है, तो ये हमारा गलत हो गया सेकंड वाला स्टेटमेंट। फर्स्ट वाला तो हमारा सही है क्योंकि ये एक राज्यपाल का परामर्शदात्री निकाय होता है और यह राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में सर्वोच्च नीति निर्धारण कार्यकारिणी है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं, तो हमारा सही हो जाता है ए वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकेंड, इसमें कहा गया कि केंद्रीय गृह मंत्री निम्नलिखित में से किस कैबिनेट समिति की अध्यक्षता करता है, ठीक है।
तो फर्स्ट है कि नियुक्त संबंधी कैबिनेट समिति है, बी है हमारा आवास संबंधी कैबिनेट समिति की, और सी है कि आर्थिक मामलों पर कैबिनेट समिति की, और डी है कि राजनीतिक मामलों पर कैबिनेट समिति की, ठीक है। तो बताना है कि जो गृह मंत्री है किस समिति की अध्यक्षता करता है। तो इसमें देखो जो इसका बी ऑप्शन सही है, क्योंकि जो आवास संबंधी कैबिनेट समिति होती है, ठीक है, इसकी अध्यक्षता आपको देखने को मिलेगी जो केंद्रीय गृह मंत्री करता है, ठीक है। और जो ये आपको नियुक्ति समिति है इसकी पीएम करते हैं अध्यक्षता, और आर्थिक मामलों की राजनीतिक मामलों पर जो कैबिनेट समिति होती है, ठीक है, तो ये वाली जो समिति होती है इसकी जो अध्यक्षता ये नहीं करता है, ठीक है। तो हमारा बी वाला ऑप्शन सही है, तो हमारा सही हो गया आवास समिति, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्ड ऑप्शन, इसका third statement, third question number sorry. तो इसमें कहा गया कि संघीय मंत्री परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि किसी एक मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव के परिणाम स्वरूप संपूर्ण मंत्री परिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है, ठीक है। सेकेंड है कि मंत्री परिषद सामूहिक रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होती है। और थर्ड है कि कोई मंत्री जो लोकसभा का सदस्य है उसे राज्यसभा में बोलने और उसकी कार्रवाई में भाग लेने का अधिकार होता है, लेकिन वह मतदान का अधिकारी नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें जो कहा गया है तो थर्ड वाला स्टेटमेंट तो सही है कि मंत्री जो संघीय मंत्री परिषद है उसमें अगर कोई भी मंत्री है जो वो लोकसभा का सदस्य है, ठीक है, उसे राज्यसभा में बोलने का तो अधिकार होता है, लेकिन वो उसमें भाग ले सकता है उसकी कार्रवाई में, लेकिन मतदान नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारा सही है। और जो ये सेकेंड वाले में कहा गया है कि सामूहिक रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होती है, तो देखो ये तो हमारा गलत है, ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है जो मंत्री परिषद होती है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। और जो आपको देखने को मिलेगा और फर्स्ट वाला हमारा जो स्टेटमेंट है, ठीक है, तो ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट तो हमारा सही जो सही हो जाता है, क्योंकि यह एक मंत्री के विरुद्ध विश्वास जो जो किसी एक मंत्री के विरुद्ध या पूरी जो आपको मंत्री परिषद के विरुद्ध जो है विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है और वो अगर पास हो जाता है तो इसमें पूरी मंत्री परिषद को जो है त्यागपत्र देना पड़ता है। तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है, लेकिन सेकंड वाला हमारा गलत हो गया, थर्ड भी सही है, तो हमारा एक और तीन स्टेटमेंट सही है, तो हमारा बी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस स्थिति में लोकसभा का विघटन होने पर कोई विधेयक व्याप्तगत हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट है कि ऐसा विधेयक जो राज्यसभा में लंबित हो लेकिन लोक लोकसभा द्वारा पारित नहीं किया गया हो। सेकंड बी है कि ऐसा विधेयक जो दोनों सदनों द्वारा पारित हो गया हो लेकिन राष्ट्रपति की अनुमति के लिए लंबित हो। सी है कि ऐसा विधेयक जो दोनों सदनों द्वारा पारित हो लेकिन राष्ट्रपति द्वारा सदनों के पुनर्विचार के लिए लौटाया गया हो, ठीक है।
और जो डी ऑप्शन है कि ऐसा विधेयक जो लोकसभा द्वारा पारित हो और लेकिन जो है राज्यसभा में लंबित हो, ठीक है। तो देखो जो इसमें कॉन्सेप्ट ये होता है कि कोई भी लोकसभा को अगर कोई भी बिल है जिसको लोक लोकसभा ने टच कर दिया, ठीक है, तो वो जो है सरकार जब मतलब विघटित होती है या समाप्त होती है, ठीक है, लोकसभा भंग होती है, तो वो बिल जो है वो भी भंग हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है इसके हिसाब से, क्योंकि ये जो लोकसभा ने पारित कर दिया है किसी बिल को और राज्यसभा में है तो वो विघटित हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो फर्स्ट वाले में कहा गया है तो ये ऑप्शन हमारा सही है, क्योंकि राज्यसभा राज्यसभा में अगर कोई लंबित हो लेकिन लोकसभा में पारित नहीं किया गया है तो ये हमारा विघटित नहीं होगा, व्याप्तगत नहीं होगा, ठीक है, वो ख़त्म नहीं होता है। और सेकेंड वाला भी सही है, क्योंकि दोनों सदनों से अगर पारित हो गया राष्ट्रपति के पास है तो वो भी जो है वो बना रहेगा बिल, राष्ट्रपति साइन कर देंगे तो उसका वो अस्तित्व में आ जाएगा, ठीक है। और ये पुनर्विचार के लिए जो राष्ट्रपति के द्वारा सदनों को लौटाया जाता है तो ये भी व्याप्तगत नहीं होता है, ठीक है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका गलत है। नेक्स्ट है हमारा फाइव क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि भारत में पृथक नगर पृथक नगरपालिका कार्मिक प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये पृथक नगरपालिका कार्मिक के बारे में बताना है। तो फर्स्ट है कि इसका प्रण, इस प्रणाली के अंतर्गत प्रत्येक स्थानीय निकाय अपने स्वयं के कार्मिक स्वयं के कार्मिकों की नियुक्ति, प्रशासन और नियंत्रण करता है, ठीक है। सेकेंड है कि यह ये अन्य स्थानीय निकायों में स्थानांतरणीय नहीं होता है। और थर्ड स्टेटमेंट है कि संपूर्ण भारत में पृथक नगर पालिका कार्मिक की प्रणाली का पालन किया जाता है, ठीक है। तो देखो ये संपूर्ण भारत में नहीं होता है तो ये गलत हो गया। इसमें कुछ राज्य हैं जिसमें ये जो पृथक नगर पालिका कार्मिक प्रणाली का पालन किया जाता है, कुछ में नहीं किया जाता। जैसे कि आपको देखने को मिलेगा बिहार है, कर्नाटक है, उड़ीसा है, इसमें इसका इस प्रणाली को लागू नहीं किया जा सकता है, लेकिन यूपी है, एमपी है, तो इन क्षेत्रों में ये लागू है, ठीक है। तो संपूर्ण भारत में नहीं है। थर्ड स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया। और सेकेंड और फर्स्ट जो स्टेटमेंट है ये हमारे सही है, क्योंकि इस प्रणाली के अंतर्गत प्रत्येक स्थानीय निकाय अपने स्वयं के कार्मिकों की नियुक्ति, प्रशासन और नियंत्रण करता है, ठीक है। और ये अन्य स्थानीय निकायों में स्थानांतरणीय नहीं होते हैं, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट ये सही हैं, तो हमारा ऑप्शन सही हो गया, डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं next option, next question number पे। तो हमारा सिक्स है, इसमें कहा गया है कि लोकसभा अध्यक्ष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि वह राज्यसभा के सभापति से परामर्श करने के पश्चात सदन की संयुक्त बैठक के नियमों को प्रतिपादित करने के लिए उत्तरदायी होता है, ठीक है। सेकेंड है कि वह भारत में विधायी निकायों के पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन का या उनकी सम्मेलन की अध्यक्षता सम्मेलन के जो पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन होते हैं, ठीक है, उसकी अध्यक्षता करता है या होती है, ठीक है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है लोकसभा के सम, लोकसभा अध्यक्ष के संदर्भ में, ठीक है। तो देखो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही है कि ये जो लोकसभा अध्यक्ष होता है ये भारत व भारत में विधायी निकायों के पीठासीन अधिकारियों के सम्मेलन की अध्यक्षता इसी के द्वारा की जाती है, ठीक है। लेकिन फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये जो इसकी जो संयुक्त बैठक होती है ये आपको प्रेसिडेंट जो है लोकसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति से परामर्श करके तब ये मतलब ऑर्गेनाइज कराता है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया फर्स्ट वाला, सेकेंड स्टेटमेंट सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन। तो इसमें कहा गया है कि प्रत्यक्ष निर्वाचन की प्रणाली के बजाय राज्यपाल की नियुक्ति की वर्तमान प्रणाली अंगीकृत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण उत्तरदायी नहीं था। तो फर्स्ट है कि राज्यपाल का प्रत्यक्ष निर्वाचन राज्यों में स्थापित संसदीय प्रणाली के अनुकूल है, ठीक है। सेकेंड है कि प्रत्यक्ष निर्वाचन की तिथि से राज्यपाल और मुख्यमंत्री के मध्य जो प्रत्यक्ष मतलब जो प्रत्यक्ष निर्वाचन की विधि से राज्यपाल और मुख्यमंत्री के मध्य संघर्ष उत्पन्न होने की अधिक संभावना है, ठीक है। सी है कि राज्यपाल का निर्वाचन अलगाववादी प्रवृत्ति उत्पन्न करता है और इस प्रकार देश की राजनीतिक स्थिरता और एकता को प्रभावित करता है। और डी ऑप्शन है कि कोई निर्वाचित राज्यपाल स्वाभाविक रूप से किसी दल से संबंधित होता है, वह तटस्थ व्यक्ति और निष्पक्ष प्रमुख नहीं होता है, ठीक है। तो देखो इसमें जो देखने को मिल रहा है, देखो हमारा जो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है कि जो राज्यपाल का संयुक्त निर्वाचन के बारे में बात की जा रही है, तो कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है जो उसका प्रत्यक्ष निर्वाचन होगा, तो उसमें क्या कॉन्ट्राडिक्शन होगा, ठीक है, उन्हीं के बारे में बात की जा रही है। तो देखो इसमें जो आपको देखने को मिला फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है क्योंकि राज्यपाल का प्रत्यक्ष निर्वाचन राज्यों में स्थापित जो संसदीय प्रणाली के अनुकूल कहा गया है, तो ये अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल होगा, क्योंकि संसदीय प्रणाली में एक ही जो आपका राज्य का प्रमुख हो सकता है जो सीएम होता है। अगर दो प्रमुख होंगे तो उसमें टकराव होगा शक्तियों में और वो मतलब बहुत दिक्कत मतलब बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्शन उनके बीच देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट और ये बी और सी डी ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेंगे, ये सही है, ठीक है, क्योंकि अगर जो होगा तो ये स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं इनसे, तो ये सारे स्टेटमेंट सही हैं। नेक्स्ट है एट क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया है कि प्रधानमंत्री के पद के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि किसी व्यक्ति को प्रधानमंत्री के रूप में अपनी नियुक्ति से पहले लोकसभा में बहुमत सिद्ध करना चाहिए, ठीक है। सेकेंड है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है।
तो देखो ये हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही है। इसका मतलब ये होता है कि जब तक लोकसभा में बहुमत प्राप्त होता है प्रधानमंत्री को तभी तक वो बना रह सकता है वहाँ, अन्यथा उसको अपनी मंत्रिपरिषद के साथ साथ पूरे मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना पड़ता है, ठीक है। तो ये मतलब इसका ये मतलब होता है कि ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत रह सकता है। और अगर इसमें क्या होता है कि अगर राष्ट्र ये राज्यपाल ओ सॉरी जो प्रधानमंत्री होता है ये अगर त्यागपत्र नहीं देता है और बहुमत खो देता है तो ये जो राष्ट्रपति होता है मतलब प्रेसिडेंट होता है, ये इसे बर्खास्त भी करने की शक्ति रखता है, ठीक है। तो सेकेंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट वाला गलत है, क्योंकि इसको जो कहा गया है कि बहुमत सिद्ध करना पड़ता करना चाहिए तो नहीं, ऐसा ऐसा प्रोविज़न नहीं किया गया है। इसमें ये कहा गया है कि जब जो पीएम हो, ठीक है, उसको एक महीने के अंदर ये विश्वास मत जो सदन में पटल पे रखा हुआ जाता है तो उसमें विश्वास प्राप्त होना चाहिए, तो एक महीने का उनको समय दिया जाता है, ठीक है। तो हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट वाला गलत हो जाता है। नेक्स्ट है नाइन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि संघ और राज्यों की उधार लेने की शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो फर्स्ट है कि भारत के संविधान के अंतर्गत राज्य सरकार राज्यों की संचित निधि की प्रतिभूति पर भारत के अंदर और बाहर उधार अंदर और बाहर से उधार ले सकती है, ठीक है। सेकेंड है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत राज्यों को केंद्र की सहमति से भारत के बाहर से उधार लेने की शक्ति थी, ठीक है। तो इसमें जो कहा जा रहा है शक्ति थी, तो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो 1935 का भारत सरकार एक्ट था उसमें ये प्रोविज़न किया गया था कि ये मतलब भारत सरकार की सहमति से ये बाहर से ले सकता है उधार। लेकिन फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ये राज्य सरकारें जो होती हैं वो संचित निधि की प्रतिभूति पर भारत के अंदर तो ये ले सकती हैं, ठीक है, लेकिन भारत के बाहर ये नहीं ले सकती। इसके लिए जो है राज मतलब सेंटर का जो अनुमति की ज़रूरत होती है, जब ये लोग मतलब प्रोविज मतलब सहमति प्रदान करते हैं तभी ये बाहर से ऋण ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट, तो सेकेंड वाला सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा question number ten question number, तो इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति के राष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि राष्ट्रपति के पद पर उनके त्यागपत्र, पदच्युति, मृत्यु या पद की समाप्ति के कारण रिक्त होने पर नए राष्ट्रपति के निर्वाचित न होने तक उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, ठीक है। सेकेंड है कि राष्ट्रपति द्वारा उपराष्ट्रपति को संबोधित त्यागपत्र की सूचना उसके द्वारा लोकसभा के अध्यक्ष को तुरंत दी जानी दी जाएगी, ठीक है। तो ये सेकेंड स्टेटमेंट तो सही है, क्योंकि जो त्यागपत्र अगर कोई राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को त्यागपत्र दे देता है, ठीक है, तो उसे तुरंत बताना होता है लोकसभा अध्यक्ष को, ठीक है।
लेकिन फर्स्ट वाले में जो कहा गया है तो ये गलत है, क्योंकि इसके कुछ आधार होते हैं, उसी आधार पर इसको जो उपराष्ट्रपति होता है उसको राष्ट्र कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। जैसे कि उस उसने जो राष्ट्रपति ने त्यागपत्र दे दिया है या उसकी मतलब किसी कारण से उसे हटा दिया गया है राष्ट्रपति को, या उसकी मृत्यु हो गई है, ठीक है। तो इन तीन आधारों पे ये उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। लेकिन जब पदावधि की समाप्ति हो जाती है, ठीक है, तब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में काम नहीं करता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश होती है सरकार की कि राष्ट्रपति का पद समाप्त होने की तारीख से पहले पहले चुनाव करा लिया जाए, या फिर होता है कि अगर किसी कारणवश चुनाव नहीं करा पाते हैं तो एक्चुअली होता है उसमें कि ऐसा प्रोविज़न होता है कि जब तक अगला उनका राष्ट्रपति चुन के नहीं आ जाता तब तक वो अपने पद पर बने रहते हैं, ठीक है। तो ये पहला वाला स्टेटमेंट इसका गलत है, सेकेंड सही है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है हमारा, ठीक है। चलते नेक्स्ट है ग्यारह क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि राज्य विधान परिषद का सदस्य चुने जाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अर्हता यानी क्वालिफिकेशन की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, सेकेंड है कि उसकी आयु 25 वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है, और थर्ड है कि उसे संबंधित राज्य में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचक होना चाहिए, ठीक है। तो देखो जो इसमें बात की जा रही है तो देखो सेकेंड वाला स्टेटमेंट जो मतलब सॉरी फर्स्ट वाला तो सही है क्योंकि भारत का जब नागरिक होगा तभी वो मतलब उस पद पर रह सकता है, ठीक है। लेकिन सेकेंड वाला गलत है, ये उम्र जो होती है ये तीस वर्ष की होती है, ना कि पच्चीस वर्ष से कम। जो ये विधान परिषद का जो सदस्य होता है उसके लिए पच्चीस मिनिमम एज पच्चीस वर्ष रखी गई है, लेकिन जो विधान परिषद और राज्यसभा का जो सदस्य होता है उसके लिए तीस वर्ष होती है, ठीक है। तो ये गलत हो गया। थर्ड वाला भी सही है क्योंकि ये जो राज्य में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचक का मतलब एक मतलब निर्वाचन सूची में उसका नाम होना चाहिए, तभी उसको जो है वहाँ से निर्वाचित किया जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट इसका सही है, तो हमारा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेल्व क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि शहरी स्थानीय निकायों की आय के स्रोतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि अपनी पूंजीगत व्यय पूरा करने के लिए शहरी स्थानीय निकाय अपनी सम, अपनी संबंधित राज्य सरकारों और वित्तीय संस्थानों से ऋण ले सकते हैं, मतलब राज्य के अंदर ये लोग ऋण ले सकते हैं, ठीक है। सेकेंड है कि राज्य सरकार से स्थानीय निकायों को धन का हस्तांतरण राज्य के राज्यपाल की अनुशंसाओं के आधार पर किया जाता है, ठीक है। तो ये देखो सेकेंड वाला गलत है, ये एक जो होता है राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है, उसी के अंतर्गत इनको अनुशंसाएं दी जाती है कि कितना पंचायतों को मतलब जो स्थानीय निकाय हैं उनको कितना मतलब विभाजन किया जाएगा, कितना उनको रिवेन्यू दिया जाएगा, ठीक है। तो ये राज्यपाल नहीं करता है, तो ये गलत हो गया। फर्स्ट वाला सही है क्योंकि ये पूंजी व्यय पूरा करने के लिए शहरी स्थानीय निकाय अपनी जो संबंधित राज्य सरकारों और वित्तीय संस्थानों से ऋण ले सकती हैं, तो हमारा ए वाला ऑप्शन इसका सही हो गया और सेकंड बी वाला हमारा गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन क्वेश्चन नंबर इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। तो फर्स्ट है कि संविधान निम्न जो संविधान निम्न सदन या लोकसभा की संरचना को परिभाषित करता है, ठीक है। सेकेंड है कि प्रत्येक जनगणना के पश्चात लोकसभा की संरचना परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। तो देखो ये गलत है स्टेटमेंट, क्योंकि प्रत्येक जनगणना के बाद ये ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं किया गया है कि इसका जो मतलब लोकसभा की संरचना में अंतर आएगा, क्योंकि इसका 1971 में किया गया था, ठीक है, और उसके बाद इसको रिजर्व रखा गया है। ये अब उन्नीस सौ दो हज़ार ओ सॉरी दो हज़ार बीस में इसका, दो हज़ार छब्बीस में, सॉरी दो हज़ार छब्बीस में इसका दोबारा अब परिसीमन किया जाएगा, उसके आधार पर मतलब इसका होगा। लेकिन ग्यारहवीं जनगणना हुई है जो 2011 की जनगणना हुई है, ठीक है, उसके अंतर्गत परिसीमन नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये हमारा जो 1971 की जनगणना वाला अभी चल रहा है उसी के आधार पर सीटें आवंटित हैं प्रत्येक राज्य को, ठीक है। तो ये हमारा गलत है और फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, क्योंकि लोकसभा की संरचना के बारे में बताया गया है, उसमें आर्टिकल 81 जो है संविधान में, ठीक है, वो लोकसभा की परिभाषा को परिभाषित करता है। राज्यसभा को एट्टी के अंतर्गत रखा गया है और संसद जो है 79 के अंतर्गत है, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का फर्स्ट ए वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। ये क्या हो गया, चलो ठीक हो गया। चलो नेक्स्ट है हमारा फोर्टीन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि विधानसभा में बहुमत सिद्ध करने के लिए फ्लोर टेस्ट के संदर्भ में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट हमारा सही है, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट वाला है कि राज्यपाल को फ्लोर टेस्ट के लिए विधान परिषद की बैठक बुलाने हेतु विवेकाधीन जो शक्ति प्राप्त है, ठीक है। सेकेंड है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के अंतर्गत फ्लोर टेस्ट आयोजित करने का प्रावधान किया गया है। तो देखो जो ये इसमें बात की जा रही है, तो देखो सेकेंड वाला स्टेटमेंट तो हमारा जो ये गलत हो जाता है, सेकेंड वाला तो ऑब्वियसली गलत है, क्योंकि इसमें जो फ्लोर टेस्ट की बात की गई वो आर्टिकल 163 के अंतर्गत नहीं की गई है। ये सुप्रीम कोर्ट का एक मतलब आ, मतलब निर्णय आया था, उसी के आधार पर कहा गया था कि इसका जो है फ्लोर टेस्ट कराया जाएगा, और ये फ्लोर टेस्ट जो है ये विवेकाधीन शक्ति इसकी नहीं होगी, ये मंत्रिपरिषद की सलाह के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट दोनों का दोनों, तो हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि भारतीय गुणवत्ता परिषद, कुछ प्रॉब्लम हो रही है यार, थोड़ा सा थोड़ा सा रुको आप लोग।
नेक्स्ट है हमारा भारतीय गुणवत्ता परिषद किस मंत्रालय के अधीन है, ठीक है। तो ए ऑप्शन है कि वाणिज्य उद्योग मंत्रालय के अधीन, ठीक है। सेकेंड है कि आवास शहरी मामलों के का मंत्रालय, ठीक है। सी ऑप्शन है कि हमारा भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्योग मंत्रालय, डी है कि सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम मंत्रालय, ठीक है। तो जो भारतीय गुणवत्ता परिषद की अगर हम बात करें तो ये हमारा जो भारतीय गुणवत्ता परिषद होता है ये आपको वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत देखने को मिलता है। तो हमारा ए ऑप्शन सही हो गया। और ये मिलकर किससे बना होता है, तो देखो तो जो भारतीय सरकार होता है और जो ये मतलब भारतीय उद्योग संघ है, ठीक है, उसके साथ मिलकर बना होता है। तो इसमें क्या होता है, जैसे सी आई आई होता है, ठीक है, और एसोचैम होता है और फिक्की होता है, ये तीनों मिलकर इसमें काम कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा पेन यार प्रॉब्लम कर रहा है तो थोड़ा आज मैनेज कर लीजिए, आज कल देखते हैं इसको, ठीक है। अगला वीडियो आएगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है इसमें, ठीक है। तो हमारा ए ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि संविधान के प्रावधानों के अधीन रहते हुए राष्ट्रपति या राज्य के राज्यपाल अपने पद की शक्तियों के प्रयोग और कर्तव्य के पालन के लिए किसी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं है, ठीक है। सेकेंड है कि राज्यपाल के विरुद्ध उसकी पदा पदावधि के दौरान किसी भी प्रकार की दांडिक कार्यवाही संस्था सं, संस्थापित नहीं की जा सकती, ठीक है। और थर्ड है स्टेटमेंट हमारा कि अपने व्यक्तिगत सामर्थ्य में किए गए कार्यों के संबंध में दो महीने की नोटिस से देने के पूर्व राष्ट्रपति के विरुद्ध दीवानी कार्रवाई आरंभ की जा सकती है, ठीक है। तो जो इसमें कहा जा रहा है इसमें स्टेटमेंट, तो ये हमारा ये तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि ये इसको प्रोविज़न दिया गया है कि इसको दो महीने की जो पहले नोटिस देना पड़ेगा और इनकी जो पदावधि होती है उसके दौरान जो भी कार्य किए जाते हैं तो कोई दांडिक कार्रवाई इनके प्रति नहीं की जा सकती और जो इनका जो भी कार्य किया जाता है वो मतलब इनके यो सरकार के प्रति उत्तरदायी होते हैं, ना कि न्यायालय के प्रति ये उत्तरदायी नहीं होंगे व्यक्तिगत रूप से, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इसमें कहा गया है कि संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना यानी एमपी लैड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और ये बहुत न्यूज में है तो इस पर इस बार भी क्वेश्चन बनने का चांसेस है, ठीक है। पिछली बार तो आया ही था, ठीक है। तो इस पर आप लोगों को विशेष फोकस देना है। तो फर्स्ट इसका स्टेटमेंट है कि यह ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन है, ठीक है। सेकेंड है कि लोकसभा और राज्यसभा के मनोनीत सदस्य अपने निर्वाचन राज्य के भीतर कार्यों की अनुशंसा कर सकते हैं, ठीक है। और थर्ड है कि देश के किसी भी भाग में गंभीर प्रकृति आपदा की स्थिति में संसद सदस्य प्रभावित जिले के लिए कार्यों की अनुशंसा कर सकते हैं, ठीक है। तो ये गलत स्टेटमेंट है, कार्यों की अनुशंसा कर सकते हैं लेकिन उसके लिए लिमिट है इनके लिए कि एक करोड़ से ज़्यादा की ये मतलब कार्यों की अनुशंसा नहीं कर सकते हैं, तो इस पर लिमिट लगाई गई है, तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत है, ठीक है।
और जो ये कहा गया है कि ये अपने जो लोकसभा और राज्यसभा की बात करें जो सदस्य होते हैं, तो इसमें जो मनोनीत सदस्य होते हैं, ठीक है, ये ऑल इंडिया कहीं भी अपना कार्य करा सकते हैं, एमपी लैड के थ्रू ये अपना पैसा खर्च कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन लोकसभा जो सदस्य होता है ये अपने कॉन्स्टिट्यूंसी में ही मतलब पैसे को खर्च कर सकता है, ठीक है, वहाँ कार्य करा सकता है। और ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट ये भी गलत है, क्योंकि ये आपको ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन पहले जब उन्नीस सौ तिरानबे में स्टार्ट किया गया था तब उसमें था, लेकिन उन्नीस सौ चौरानबे में इसे जो सांख्यिकी एवं कार्यान कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अंतर्गत रख दिया गया था, ठीक है। तो ये दोनों तीनों के तीनों स्टेटमेंट गलत हैं, तो इसमें कोई भी स्टेटमेंट नहीं सही है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है एटीन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया है कि भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित निर्वाचन हेतु पात्र होने के लिए एक व्यक्ति को संसद के दोनों सदनों के सदस्य के रूप में निर्वाचन हेतु योग्य होना चाहिए, ठीक है। सेकेंड है कि राष्ट्रपति के पद हेतु निर्वाचन के लिए उपराष्ट्रपति के नामों निर्देशन को कम से कम प्रस्तावों के रूप में बीस निर्वाचकों और बीस जो अनुमोदक होते हैं उन अनुमोदक निर्वाचकों द्वारा समर्थित होना चाहिए। और थर्ड है कि हमारा प्रत्येक उम्मीदवार को सरकार के पास पंद्रह हज़ार रुपये की प्रतिभूति जमा करनी चाहिए। तो देखो थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत है, ये प्रतिभूति नहीं नगद जमा करने पड़ते हैं, ठीक है। ये ये सरकार के राजकोष में या तो जमा करा दीजिए आप, उसकी रसीद लगा दीजिए, या फिर आरबीआई के पास आप जमा कर सकते हैं, ठीक है। या फिर एक ऑप्शन होता है कि जो निर्वाचक अधिकारी होता है उसके पास भी ये जमा किए जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन प्रतिभूति के रूप में नहीं, ये नगद फॉर्म में ही होते हैं, ठीक है। सेकेंड वाला स्टेटमेंट भी गलत है, क्योंकि इसके लिए जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है इसके लिए पचास निर्वाचक और पचास अनुमोदक की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ये भी गलत हो गया। फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा इसमें सही है, क्योंकि जो कहा गया है कि राष्ट्रपति में निर्वाचन हेतु पात्र होने के लिए एक व्यक्ति को संसद के दोनों सदनों, नहीं नहीं नहीं, ये जो कहा गया ये भी स्टेटमेंट हमारा गलत है इसमें, क्योंकि इसमें जो कहा गया है तो ये इसमें जो राष्ट्रपति होता है उसको लोकसभा की जो क्वालिफिकेशन होती है लोकसभा सदस्य बनने के लिए वो होनी चाहिए, लेकिन ना कि राज्यसभा की। तो ये भी हमारा गलत स्टेटमेंट है, तो इसमें भी कोई स्टेटमेंट सही नहीं है। हाँ, हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है नाइनटीन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि कैबिनेट समितियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि जो मंत्री जो मंत्री मंत्रिमंडल का भाग नहीं है उसे भी कैबिनेट समितियों में सम्मिलित किया जा सकता है, ठीक है। सेकेंड है कि भारत के प्रधानमंत्री सभी कैबिनेट समितियों के सदस्य होते हैं।
और थर्ड है कि कैबिनेट समितियों की प्रकृति संविधानेतर है, ठीक है। तो देखो ये थर्ड वाला स्टेटमेंट तो सही है क्योंकि इसके लिए कोई एक्ट नहीं होता है, कोई नियम नहीं है, कोई कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविज़न नहीं है, तो ये संविधानेतर निकाय होती हैं, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट सही है, लेकिन सेकेंड वाला गलत है क्योंकि इसमें जो सभी कैबिनेट जो समितियां होती हैं उसमें जो आवास समिति होती है उसके जो गृह मंत्री अध्यक्ष होते हैं, और आवास समिति के साथ साथ आपको एक समिति देखने को मिलती है जो जिसके जो अध्यक्ष आपको देखने को मिलेंगे जो डिफेंस मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। जो संसदीय मामलों की जो आ, समिति होती है उसके मंत्री जो है डिफेंस मिनिस्टर होते हैं, ठीक है, मतलब रक्षा मंत्री होते हैं। तो ये दोनों, ये सेकंड वाला स्टेटमेंट तो गलत है और इसी के कारण इसके जो ना तो, क्योंकि होता क्या है इसमें एक बेसिक कॉन्सेप्ट ये होता है कि जो प्रधानमंत्री जिस समिति का मतलब सदस्य होगा तो वो पदेन उसका अध्यक्ष हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों समितियों के ये जो है प्रधानमंत्री सदस्य नहीं होते हैं, तो ये हमारा गलत हो गया। फर्स्ट वाला सही है स्टेटमेंट, क्योंकि जो कहा गया है कि जो मंत्री मंत्र मंत्रिमंडल का भाग नहीं है वे भी कैबिनेट समितियों में सम्मिलित किए जा सकते हैं, तो एक सही है हमारा स्टेटमेंट, तो हमारा ए वाला ऑप्शन सही हो गया, एक और तीन, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो ट्वेंटी में कहा गया कि भारत सरकार के नए मंत्रालय या विभाग निम्नलिखित में से किसके द्वारा गठित किए जाते हैं। तो ये ऑप्शन है राष्ट्रपति, संसद, बी है हमारा सी ऑप्शन है प्रधानमंत्री और डी है कैबिनेट सचिव, ठीक है। तो हमारा ए ऑप्शन सही है, जो ये राष्ट्रपति होते हैं इसी के द्वारा ये मतलब नए विभाग या मंत्रालय जो बनाए जा सकते हैं, गठित किए जा सकते हैं, और ये मंत्रिपरिषद की सलाह पे, पीएम की सलाह पे, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर। तो इसमें money laundering and illegal wild life trade यानी धन शोधन तथा अवैध जो वन्य जीव व्यापार रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है। तो ये ऑप्शन है कि वन्य जीवों एवं वनस्पतियों की विलुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन द्वारा, ठीक है। सेकेंड है बी ऑप्शन है कि संयुक्त राष्ट्र मादक पदार्थ और अपराध कार्यालय, सी है कि प्रकृति के लिए विश्व वन्यजीव कोष और डी है कि भारतीय ओ सॉरी वित्तीय कार्यान्वयन का वित्तीय कार्रवाई कार्यबल मतलब फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात की जा रही है, एफ ए टी ए, ठीक है, एफ ए टी ए की बात की जा रही है। तो देखो ये डी ऑप्शन सही है, जो ये money laundering and illegal wild life trade होती है, ये इसकी जो रिपोर्ट होती है ये एफ ए टी ए के द्वारा जारी की जाती है और ये दो आधारों पर जारी करता है, एक तो जो मनी लॉन्ड्रिंग और दूसरा होता है टेरर फंडिंग, ठीक है, उसके संबंध में। और ये डी जी ट्वेंटी का एक मतलब इनिशिएटिव है, जी ट्वेंटी जो डी ओ sorry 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 G twenty नहीं है, आज कुछ ज़्यादा ही दिमाग में कुछ इधर उधर हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, बताएंगे, मैं जो भी बताऊंगा सही बताऊंगा, ठीक है। तो जी सेवन का जो ये मतलब जी सेवन ग्रुप है उसी का ये इनिशिएटिव है, ठीक है। और इसका जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का दो आपको देखने को मिलेगा, मुख्यालय ये पेरिस में है, ठीक है, फ्रांस पेरिस में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत स्थापित अंतर सरकारी संगठन एवं अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधिकरण है, ठीक है। सेकेंड है इसके पास निजी व्यक्तियों पर अभियोजन चलाने का क्षेत्राधिकार है। और थर्ड है भारत इस संगठन का सदस्य नहीं है। तो थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है, भारत इसका अभी तक सदस्य देश नहीं बना है। और ये एकमात्र मतलब अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके संबंध में आपको देखने को मिलेगा ये मतलब निजी व्यक्तियों के पर अभियोजन चलाने के लिए इसके पास क्षेत्राधिकार है, ठीक है। तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही हो जाता है। लेकिन जो फर्स्ट वाला जिसमें कहा गया है कि अंतर सरकार के अंतर्गत स्थापित सरकारी संगठन और अंतर्राष्ट्रीय न्यायाधिकरण है, तो ये वाला जो स्टेटमेंट इसका गलत है, क्योंकि ये एकमात्र स्थायी और अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जो यूएन से अलग काम करता है, ठीक है। तो सेकेंड वाला स्टेट फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा गलत है, सेकेंड और थर्ड वाला स्टेटमेंट सही है। और इसका मुख्यालय जो वो बहुत जल्दी पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका मुख्यालय हेग राजधानी है नीदरलैंड की, ठीक है, उसी में देखने को मिलेगा। और दो हज़ार तेईस, दो हज़ार उन्नीस में इसके जो टोटल सदस्य देश बने हैं तो एक सौ तेईस सदस्य हो गए हैं, ठीक है। तो इसमें ए सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो हमारा सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, इसमें कहा गया है कि पेशा यानी पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्रों पर विस्तार अधिनियम उन्नीस सौ छियानबे के अंतर्गत ग्राम सभा की शक्तियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि प्रत्येक ग्राम सभा लोगों की परंपराओं और प्रथाओं और उनकी संस्कृति पहचान, सामुदायिक संस्थानों और विवाद निवारण के परंपरागत तरीकों की सुरक्षा एवं संरक्षण करने के लिए सक्षम होगी, ठीक है। सेकेंड है कि प्रत्येक ग्राम सभा निर्धनता उन्मूलन और अन्य अन्य कार्यक्रमों के अंतर्गत लाभार्थियों की पहचान करने के लिए उत्तरदायी होगी। और थर्ड है कि अनुसूचित क्षेत्रों में प्रमुख खनिजों के लिए सर्व जो पूर्वेक्षण लाइसेंस यानी खनन पट्टा प्रदान करने के लिए उपयुक्त स्तर पर ग्राम सभा और ग्राम पंचायत की अनुशंसा अनिवार्य होगी, ठीक है। तो इसमें जो कहा जा रहा है तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट तो इसमें सही है जो पेशा एक्ट के संबंध में बात की जा रही है, ठीक है।
क्योंकि जो इसका जो पेशा एक्ट होता है इसका काम ही यही होता है कि ग्रामीण स्तर पर लोगों की पहचान करना, उसके विवाद जो है उनको निपटाना, ये सब इसके कार्य होते हैं। और सेकेंड स्टेटमेंट भी सही है क्योंकि ये जो लाभार्थियों को पहचान करती है और उसके लिए उत्तरदायी होती है और निर्धनता उन्मूलन वाले जो कार्यक्रम होते हैं वो भी चलाती है, ठीक है। लेकिन थर्ड वाला स्टेटमेंट इसमें गलत है क्योंकि इसमें जो प्रमुख खनिजों की बात की जा रही है तो प्रमुख खनिजों को इसके अंतर्गत नहीं रखा गया है। इसमें जो गौण खनिज होते हैं, ठीक है, गौण खनिज होते हैं तो उसके लिए ये पंचायतों और ग्राम सभा की अनुशंसा की आवश्यकता होती है, लेकिन प्रमुख खनिजों में नहीं, ठीक है। तो ये गलत हो गया हमारा स्टेटमेंट, तो हमारा सेकेंड और फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, तो ए वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी फोर क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया है कि इसका गठन किसी छोटे कस्बे के प्रशासन के लिए किया जाता है और यह एक अर्ध नगर पालिका प्राधिकरण है। इसे सीमित संख्या में नागरिक कार्य सौंपे जाते हैं, ठीक है, और इसका सृजन राज्य विधानमंडल के एक अलग अधिनियम द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसकी संरचना, कार्य और अन्य मामले इस अधिनियम के द्वारा प्रशासित होते हैं। यह पूर्णतया निर्वाचित या पूर्णतया राज्य सरकार द्वारा नाम निर्दिष्ट अथवा आंशिक रूप से निर्वाचित और आंशिक रूप से ना, नाम निर्दिष्ट होता है, हो सकता है, ठीक है। तो उपयुक्त में से जो विवरण दिया गया है ये शहरी स्थानीय निकायों के लिए निम्नलिखित प्रकारों में से किसको संदर्भित करता है, किसके बारे में ये बात की जा रही है। तो ए ऑप्शन है हमारा कि अधिसूचित क्षेत्र समिति है, नगर क्षेत्रीय समिति है, टाउनशिप है, या इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। तो इसमें जो बात की जा रही है इसमें तो ये हमारा जो ऑप्शन इसमें देखने को मिलेगा जो बी वाला ऑप्शन है, नगर क्षेत्रीय समिति है, उसी के बारे में ये सारी विशेषताएं हैं, ये इसी के राज्य विधानमंडल के द्वारा इसका सृजन किया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन नंबर। इसमें कहा गया कि भारतीय संसद के संदर्भ में मावलंकर नियम संबंधित है। तो ए ऑप्शन है हमारा सदन की गणपूर्ति, बी है कि संसद सदस्यों की निर्भरता, सी है कि विपक्ष के नेता के चयन से, और डी है कि संसदीय कार्रवाई की व्यवस्था से, ठीक है। तो हमारा सी वाला ऑप्शन सही है। जो विपक्ष के नेता होते हैं उसके जो चयन होता है वो मावलंकर नियम के अनुसार जो, जो कुल उस सदन के जो सदस्य होते हैं उसका टेन प्रतिशत होना चाहिए, ठीक है। तो उसी के बारे में ये नियम बनाए थे, ये मावलंकर नियम के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित समितियों में से किसमें लोकसभा राज्यसभा का अध्यक्ष या सभापति पदेन अध्यक्ष नहीं होता है, ठीक है। तो नियम समिति ए ऑप्शन है, बी है कार्य मंत्रणा समिति है, सी ऑप्शन है कि सामान्य प्रयोजन समिति है, डी है कि गैर सरकारी सदस्यों के विधेयकों तथा संकल्पों संबंधी समिति है, ठीक है। तो इसमें देखो डी ऑप्शन सही है क्योंकि गैर सदस्य जो गैर सरकारी सदस्यों के विधेयकों तथा संकल्पों की संबंधित जो समिति होती है इसका अध्यक्ष जो है ना तो सभापति होता है और ना ही अध्यक्ष होता है, क्योंकि ये लोग राज्यसभा में तो ये समिति होती ही नहीं है, ठीक है। और जो लोकसभा में देखने को मिलेगी तो इसमें इसका अध्यक्ष इसका सभापति नहीं होता, इसका अलग से अध्यक्ष इसका नियुक्त किया जाता है, ठीक है।
वो जो सदस्य होते हैं, पंद्रह इसमें सदस्य होते हैं, उन्हीं में से एक को नियुक्त किया जाता है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट। तो और जो यही पूछा गया कि कौन इसके सदस्य नहीं होते हैं, और ये जो नियम समिति है, कार्य मंत्रणा समिति है और ये जो सामान्य प्रयोजन समिति है, तो इसके अध्यक्ष और लोकसभा के सभापति और मतलब राज्यसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष इसके जो है मतलब अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये राज्यसभा में भी समितियां होती हैं और लोकसभा में भी होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी सेवन, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह प्रत्यक्षता प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। सेकंड है कि यह कार्य आवंटन नियमावली उन्नीस सौ इकसठ के प्रशासन के लिए उत्तरदायी है। और थर्ड है कि यह अंतर मंत्रालय अंतर मंत्रालयी समन्वय सुनिश्चित करता है, ठीक है। तो इसमें देखो ये जो बात की जा रही है तो कौन सी ये किस कार्यालय के बारे में बात हो रही है, तो इसका देखो ए ऑप्शन है हमारा कि कैबिनेट मंत्रालय है, कैबिनेट सचिवालय है, ठीक है। और बी है कि प्रधान सचिव कार्यालय है, प्रधानमंत्री कार्यालय है और नीति आयोग है, डी ऑप्शन, ठीक है। तो इसका देखो ए ऑप्शन सही है, जो कैबिनेट सचिवालय है उसी के बारे में बात की जा रही है। इसका जो है कार्य आवंटन नियम उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत प्रशासन के लिए उत्तरदायी है और ये जो प्रधानमंत्री के अंतर्गत होती है, ठीक है, उसी के अधीन होती है और अंतर मंत्रालयी समन्वय सुनिश्चित करती है, ठीक है, ताकि अच्छे से काम किया जा सके सब में, जब सब मंत्रालय जो होते हैं उसमें मिलाकर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी एट, इसमें कहा गया कि पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित समितियों को उनके गठन के कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि बी जी वी के राव समिति, ठीक है। डी है, सेकेंड है कि doctor M L M Singhvi समिति है, अशोक मेहता समिति है, थर्ड स्टेटमेंट, ठीक है। तो देखो अशोक मेहता समिति इनमें से सबसे पहले गठित की गई थी, ये उन्नीस सौ सतहत्तर में देखने को मिली थी, ठीक है। और जी वी के राव जो समिति है ये आपको देखने को मिली थी उन्नीस सौ पचासी में, और जो एम एल एम सिंघवी समिति है ये आपको छियासी में देखने को मिली थी, उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। और ये पंचायती राज से संबंधित तीनों की तीनों समितियां हैं, ठीक है। तो उसके बारे में आप लोगों को याद रखना है। तो हमारा third first two, third first and second, third first and second हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, इसमें कहा गया कि जल शक्ति मंत्रालय के निम्नलिखित में से कौन से कार्य हैं, ठीक है। तो जल शक्ति मंत्रालय के बारे में बताना है कि कौन से कार्य इनके हैं, ठीक है। तो भूजल संसाधनों के विकास के लिए समग्र योजना बनाना, ठीक है। सेकेंड है कि अंतर बेसिन स्थानांतरण की संभावनाओं पर विचार करने के लिए विभिन्न बेसिनों के जल संतुलन का निर्धारण करना। थर्ड है कि अंतर्राज्यिक नदियों के संबंधित मतभेदों या विवादों के समाधान के संबंध में समन्वय और मध्यस्थता।
और फोर्थ है कि सिंधु जल संधि के परिचालन के संबंध में बातचीत और समझौता वार्ता, ठीक है। तो देखो ये चारों के चारों स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेंगे, ये इसके अंतर्गत है, जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत है कि कोई अगर नदी से संबंधित विवाद है या बेसिनों से संबंधित कोई संतुलन की बात की जा रही है और भूजल संसाधनों से संबंधित समग्र योजना बनाने की बात हो, चाहे वो सिंधु जल संधि समझौता हो, इन सब पर जो बात की जाती है ये इस जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत ही होती है, ठीक है। तो इसका डी ऑप्शन सही है कि सारे के सारे स्टेटमेंट इसके सही हैं। नेक्स्ट है हमारा थर्टी क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि क्षेत्रीय समुद्री सूचना संलयन केंद्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संघ द्वारा स्थापित किया गया है। और सेकेंड है कि इसका उद्देश्य संपूर्ण हिंद महासागर क्षेत्र में समु-, समुद्री सूचनाओं के आदान प्रदान और सहभाजन की संस्कृति को बढ़ावा देगा, ठीक है। तो देखो ये गलत है, ये इसके संबंध में नहीं था। ये जो हिंद महासागर का संपूर्ण क्षेत्र को ये कवर नहीं करता है, ये आपको हिंद महासागर का पश्चिमी क्षेत्र कवर करता है, जहाँ जैसे ये आपको देखने को मिलेगा, जैसे जिबूती हो गया, मेडागास्कर है, मॉरिशस है, कोमोरोज है, सेशल्स है। यहाँ पे जो ये समुद्री जहाज़ होते थे जो जहाँ से माल इधर से उधर जाता था, ठीक है, समुद्री जहाज़ों से, तो वहाँ पे ये इनकी समुद्री डकैती देखने को मिलती थी जहाज़ों पे, ठीक है। उसी को कंट्रोल करने के लिए ये यूरोपीय संघ और हिंद महासागर आयोग ने ये बनाया है, एक मतलब ये संगठन बनाया ताकि ये इस क्षेत्र को जो है मजबूत कर सके, ठीक है। इसीलिए ये मतलब बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, इसमें अभी एक वो सम्मेलन हुआ था उसी के संबंध में। तो ये जो दोनों के दोनों स्टेटमेंट है ये दोनों गलत हैं, क्योंकि ये हिंद महासागर का तटीय क्षेत्र सहयोगी संघ नहीं है, ठीक है। तो हमारा डी वाला ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी वन क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया है कि संसद की संयुक्त बैठक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि संयुक्त बैठक धन विधेयक विधेयक या संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में आयोजित नहीं की जा सकती। सेकेंड है कि यदि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित है तो राज्यसभा का सभापति संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कर सकता है, ठीक है। तो देखो ये गलत है स्टेटमेंट। इसमें जो लोकसभा अध्यक्ष अगर जो अनुपस्थित होता है तो लोकसभा का उपाध्यक्ष उसकी समिति की बैठक करता है, जो संयुक्त जो बैठक होती है उसकी अध्यक्षता करता है। अगर वो भी अनुपस्थित रहता है तो आपको लोकसभा का उपाध्यक्ष देखने को मिलता है, न कि राज्यसभा का उपाध्यक्ष देखने को मिलेगा इसकी अध्यक्षता करने के लिए, न कि जो राज्यसभा का सभापति, ठीक है। तो ये गलत स्टेटमेंट है और फर्स्ट वाला जो स्टेटमेंट सही है, क्योंकि इसमें धन विधेयक और जो संविधान संशोधन विधेयक है उसमें अगर मतभेद होता है तो ये मतलब ये धन विधेयक के संबंध में तो ये इसमें आपको संयुक्त बैठक का कोई प्रोविज़न संविधान में नहीं किया गया है, ठीक है। ये साधारण विधेयक जो होता है उसके संबंध में ये मतलब संयुक्त बैठक होती है और ये आर्टिकल 108 के अंतर्गत देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही है, तो ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी टू क्वेश्चन नंबर।
इसमें कहा गया कि हाल ही में सुर्खियों में रहा नवीन और उभरती सामरिक प्रौद्योगिकियों प्रौद्योगिकियाँ यानी टेक्नोलॉजिक जो हैं वो नेस्ट के प्रभाग किस मंत्रालय के अधीन स्थापित हैं। तो ये जो नेस्ट प्रभाग स्थापित किया गया है ये किस मंत्रालय के अंतर्गत किया गया है जो नवीन और उभरती सामरिक प्रौद्योगिक प्रौद्योगिकियाँ जो हैं उनके बारे में, ठीक है। तो ए ऑप्शन है कि विदेश मंत्रालय, बी है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, सी है कि वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय और डी है संचार मंत्रालय, ठीक है। तो अगर इसमें बात करें तो इसमें देखो इसका जो हमारा देखने को मिलता है जो नेक्स्ट प्रभाग की जो बात की जा रही है, ठीक है, तो ये विदेश मंत्रालय के अंतर्गत है, ठीक है। तो हमारा ए ऑप्शन इसका सही हो गया है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी थ्री क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि राज्यों के लिए शिक्षण अधिगम और परिमाणों परिणामों का सुदृढ़ीकरण कार्यक्रम यानी स्ट्रेंथिंग टीचिंग लर्निंग और and result for state programme जो होता है ये स्टार्स के नाम से जो परियोजना चलाई जा रही है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए स्टार्स के बारे में। तो फर्स्ट है कि यह संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और संस्कृति संगठन यानी यूनेस्को की एक परियोजना है, ठीक है। सेकेंड है कि इसे केवल भारत में ही कार्यान्वित किया जा रहा है। तो जो इसमें ये बात की जा रही है तो देखो ये जो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट तो सही नहीं है क्योंकि ये यूनेस्को के द्वारा नहीं, ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा इसको फंडिंग प्रदान की प्रदान की जा रही है और ये वर्ल्ड बैंक के लिए है, ठीक है। तो ये तो हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट, लेकिन सेकंड वाला तो सही है क्योंकि ये आपको देखने को मिलेगा ये छः राज्यों के लिए है, भारत के छः राज्यों के लिए। केरल है, महाराष्ट्र है और उड़ीसा है, एमपी है और आपको राजस्थान, हरि और हिमाचल प्रदेश देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें छः राज्य सम्मिलित किए गए हैं जहां मतलब उनके शिक्षण अधिगम और परिणामों को सुदृढ़ीकरण कार्यक्रम के रूप में देखा जा रहा है ताकि लोगों को उससे शिक्षित किया जाए, ठीक है। तो इसमें हमारा सेकेंड स्टेटमेंट सही है, तो हमारा बी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। इसमें कहा गया है कि पंचायती राज से संबंधित राज्यसभा मंच के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि राज्यसभा का सभापति इस मंच का अध्यक्ष होता है, ठीक है। और सेकंड है कि यह मंच राज्यसभा के पंद्रह से अनाधिक सदस्यों से मिलकर बनेगा, ठीक है, मतलब पंद्रह से ज़्यादा सदस्य हो उसमें हो सकते हैं, ठीक है, ये बात की जा रही है इसमें। तो देखो इसमें ये राज्यसभा की जो अध्यक्ष, ये जो राज्यसभा का सभापति इस मंच का अध्यक्षता करेगा, तो ये गलत है स्टेटमेंट। इसका जो उपाध्यक्ष होता है, ठीक है, सॉरी उपसभापति होता है, ये अध्यक्ष और सभापति में थोड़ा सा मतलब बार बार हम इधर उधर कर दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा <laughs> इसमें देख लिया है तो इसको थोड़ा सा माइंड मत करना है, अपने आप समझ लेना यार है, अगर तो अगर कुछ गलत निकल जाए तो, ठीक है। आगे से ऐसा नहीं होगा, थोड़ा सा दिमाग में बहुत चीज़ें चल रही हैं तो इसलिए फ़्लो फ़्लो में कुछ भी हो जाता है, ठीक है। चलो कोशिश करूँगा मैं कि वो चीज़ें ना हो, ठीक है। तो जो इसका जो उपसभापति होता है, राज्यसभा का उप उपसभापति होता है, ठीक है, ये इसका जो इसकी अध्यक्षता करता है, ना कि सभापति राज्यसभा का, ठीक है। सेकेंड वाला जो कहा है कि ये पंद्रह से अधिक इसमें सदस्य होते हैं, तो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है क्योंकि पंद्रह से अधिक इसमें सदस्य हो सकते हैं, तो हमारा बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी फाइव, इसमें कहा गया कि उभरती उभरती अर्थव्यवस्थाओं में परिवहन का अकार्बनिकरण के लिए परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी OECD व्यवस्था के अंतर्गत एक अंतर सरकारी संगठन अंतर्राष्ट्रीय परिवहन मंच यानी ITF द्वारा कार्यान्वित की जा रही है। परिवहन को कार्बन मुक्त बनाने की परियोजना है, ठीक है। सेकेंड है कि नीति आयोग भारत में कार्बन मुक्त परिवहन सेवा परियोजना कार्यान्वित करने हेतु भागीदार संगठन है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो देखो दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो ये OECD और ITF द्वारा ये कार्यान्वित की जा रही है, ठीक है, और ये नीति आयोग इसमें जो है इसका भागीदार है, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो हमारा सी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है हमारा थर्टी सिक्स, इसमें कहा गया कि राज्यपाल के पद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह संसद सदस्य को किसी राज्य के राज किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्त नहीं किया जा सकता, ठीक है। सेकेंड है कि राज्यपाल राज्य सरकार के अधीन सुचारू रूप से कार्य संचालन हेतु तो नियम बनाता है। और थर्ड है कि राज्यपाल राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है। तो सही बात है, राज्यपाल महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है और जो कार्य संचालन के नियम है वो राज्यपाल के द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन और जो ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट में जो कहा गया है कि आ, एक संसद सदस्य को किसी भी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्त नहीं किया जा सकता है, तो ये भी हमारा जो स्टेटमेंट जो कहता है वन एट्टी नाइन के अंतर्गत, तो उसमें ये तो स्टेटमेंट हमारा, तो ये वाला हमारा स्टेटमेंट तो हमारा गलत है, क्योंकि इसमें जैसे किसी राज्यपाल को अगर कोई वो संसद सदस्य का मतलब संसद का आ, किसी आ, सदस्य है किसी भी आ, सदन का, ठीक है, तो अगर उसको राज्यपाल के रूप में नियुक्त कर दिया जाएगा तो उसकी उसी दिन से संसद सदस्यता समाप्त हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा गलत स्टेटमेंट है, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है ऐसा कि सदस्य नहीं होना चाहिए, अगर सदस्य है तब भी नियुक्त किया जा सकता है, ठीक है। तो ये गलत हो गया, लेकिन सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट जो है हमारे वो दोनों सही हैं, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो गया।
नेक्स्ट है थर्टी सेवन, इसमें कहा गया कि कुम्हार सशक्तिकरण योजना एक पहल है। तो ए ऑप्शन है कि ग्रामीण विकास मंत्रालय की, बी है खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग की, नीति आयोग की और आवास एवं शहरी मंत्रालय, शहरी कार्य मंत्रालय की, ठीक है। तो इसका देखो ये आपको बी ऑप्शन इसका सही है क्योंकि ग्रामीण और उद्योग मंत्रालय की ये एक पहल है, ठीक है, कुम्हार सशक्तिकरण योजना, ठीक है। कुम्हारों को जो मतलब है जो कुटीर उद्योग वाले होते हैं, ठीक है, उनको सशक्त बनाने के लिए ये बात की जा रही है इसमें, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी एट क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि संविधान में ऐसे विधेयक पर निर्णय लेने हैं तो राष्ट्रपति के लिए कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। और सेकेंड है कि राज्य विधानमंडल राष्ट्रपति की वीटो शक्ति का अध्यारोहण अध्यारोहण नहीं कर सकता है, ठीक है। तो देखो सेकेंड वाले स्टेट की स्टेटमेंट की जो बात की जा रही है तो ये तो हमारा जो है सही है क्योंकि वो राष्ट्रपति जो है ये इतना उसके पास होता है कि जो कोई भी बिल है विधानसभा का, ठीक है, उसको जो है अपने पास आरक्षित रख के राष्ट्रपति के लिए भेज सकता है, लेकिन वो वीटो शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये गलत स्टेटमेंट नहीं है, बिल्कुल सही है हमारी स्टेटमेंट। और फर्स्ट वाला भी सही है क्योंकि कोई विधेयक पर निर्णय लेने हैं तो राष्ट्रपति के लिए समय सीमा निर्धारित नहीं होती है इसके लिए, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, तो सी ऑप्शन हमारा सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी नाइन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित संशोधनों में से किसमें आपात की उद्घोषणा को न्यायिक पुनरावलोकन यानी जुडिशियल रिव्यू से उन्मुक्त किया गया है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि थर्टी एटवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन या उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो देखो ये वाला ऑप्शन सही है क्योंकि जो अड़तीसवां संविधान संशोधन था उसके अंतर्गत जो आपात की घोषणा होती थी उसको जो है जुडिशियल रिव्यू के बाहर रखा गया था, ठीक है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं चला। ये जब जनता सरकार आई थी तो जो चौवालीसवां संविधान संशोधन किया था, ठीक है, फोर्टी फोर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, ठीक है, उसके अंतर्गत इसे फिर से समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि दल परिवर्तन रोधी कानून यानी दल विरोधी कानून, ठीक है, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बात की जा रही है। तो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है? तो बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम दल परिवर्तन के आधार पर संसद के सदस्यों की निरर्हता का प्रावधान करता है, ठीक है। और सेकेंड है कि दल में विभाजन की दशा में परिवर्तन लागू नहीं होता है। और थर्ड है कि निरर्हता के संबंध में निर्णय न्यायिक पुनर्वा न्यायिक पुनरावलोकन के अधीन नहीं होगा, ठीक है। तो देखो ये जो कहा गया है इसमें स्टेटमेंट में कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो इसमें देखो थर्ड वाला स्टेटमेंट तो हमारा गलत हो जाता है क्योंकि इसमें जो जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए मतलब होता है कि जब ये निरर्हता घोषित कर दी जाती है, मतलब जब जो वहाँ का स्पीकर होता है, ठीक है, पीठासीन अधिकारी होता है उसने अगर किसी सदस्य को निरर्ह घोषित कर दिया, डिस्क्वालीफाई कर दिया, उसके बाद इसका जुडिशियल रिव्यू होता है, उसके पहले नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये हमारा सही गलत हो गया स्टेटमेंट। और जो सेकेंड वाला है ये भी हमारा गलत आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जो दल विभाजन होता है तो उसमें भी एंटी डिफेक्शन लॉ लागू होता है, लेकिन अगर ये कोई दल टू थर्ड टू थर्ड किसी एक दल का टू थर्ड सदस्य जो होते हैं वो किसी दूसरी पार्टी में मिल जाए तो ये एंटी डिफेक्शन लॉ लागू नहीं होता है इस पर, ठीक है। तो ये भी गलत है स्टेटमेंट। और फर्स्ट वाला सही है, बावनवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी सरकार में, ठीक है, उसी समय इसका जो है प्रोविज़न लाया गया था। तो हमारा सी ऑप्शन सही है, केवल एक स्टेटमेंट इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि भारत में सचेतक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सचेतक की बात की जा रही है तो सचेतक क्या होता है, जो विप होता है, विप विप पद होता है, सचेतक का पद, उसके बारे में बात की जा रही है। तो फर्स्ट है कि केवल राष्ट्रीय स्तर के दल, चाहे वह सत्ता दल का हो या विपक्ष के में, ठीक है, वह संसद में अपना सचेतक होता है, ठीक है। और सेकेंड स्टेटमेंट है कि आ, जो राष्ट्रीय स्तर के दल के सचेतक को लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाता है, ठीक है। तो ये गलत है स्टेटमेंट। जो सचेतक यानी विप होता है, ठीक है, विप का जो पद होता है तो वो किसी जो सत्ता दल या विपक्ष के दल का जो कोई भी सदस्य पार्टी होती उस दल का जो है उसका जो उसका आपको देखने को मिलेगा जो उसका सदस्य होता है उसको नियुक्त किया जाता है राजनीतिक दल के द्वारा, ठीक है। तो ये अध्यक्ष के द्वारा नहीं नियुक्त किया जाता है, तो गलत स्टेटमेंट है। और फर्स्ट वाला भी गलत है क्योंकि ये प्रत्येक दल के लिए ये मतलब प्रोविज़न होता है कि वो अपना एक सचेतक नियुक्त कर सकता है, ठीक है, चाहे वो सत्ता पक्ष का हो या सत्ता विपक्ष का, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया स्टेटमेंट, तो दोनों के दोनों गलत हैं, तो हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी टू क्वेश्चन नंबर, तो इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें देखो स्थानीय शहरी निकाय दिए हुए हैं और उसके अधीन जो मंत्रालय दिए हुए गए हैं कि कौन किसके अधीन है, ठीक है। तो छावनी परिषद की बात की जाए तो गृह मंत्रालय है, पत्तन न्यास की बात की जा रही जहाज रानी मंत्रालय है, और राज्य में नगर पालिका तो राज्य सरकार। तो देखो जो आपको इसमें जो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट है तो ये छावनी परिषद होती है, ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत नहीं, ये आपको डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत यानी रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत देखने को मिलेगा, ठीक है। और न्यास पत्तन जहाज रानी मंत्रालय के अंतर्गत है और राज्य में नगर पालिका होती है वो राज्य सरकार के अंतर्गत है, ठीक है। तो दो और तीन स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट गलत हो गया तो हमारा सी ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा फोर्टी थ्री, इसमें कहा गया कि संविधान, भारत के संविधान में संशोधन किया जा सकता है संसद के साधारण बहुमत से, संसद के विशेष बहुमत से और संसद के विशेष बहुमत और आधे से अधिक राज्य विधानमंडलों की स्वीकृति से, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट सही हैं क्योंकि जो संसद में जो आ, कुछ प्रोविज़न होते हैं तो वो साधारण बहुमत से किया जाता है, कुछ होते हैं उनका विशेष बहुमत से किया जाता है, और कुछ जो संशोधन होते हैं जो मतलब राज्य के स्तर पर भी प्रभाव डालते हैं तो उसमें जो जो आधे राज्य होते हैं, ठीक है, जैसे अट्ठाईस राज्य हैं तो अट्ठाईस राज्यों में से जो है आपको आधे राज्य जो हैं, आधे राज्य से अधिक राज्यों के बहुमत स्वीकृति की आवश्यकता होती है विधानमंडलों की। जैसे जीएसटी पास हुआ था तो उसके लिए यही प्रोविज़न होता है, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट सही है, तो डी ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 44, इसमें कहा गया कि स्थानीय सरकार के केंद्रीय परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो के प्रावधानों के अंतर्गत संसद के अधिनियम द्वारा गठित की गई है, ठीक है। सेकेंड है कि यह नगरीय और ग्रामीण दोनों स्थानीय शासनों से संबंधी कार्य करती है, ठीक है। और थर्ड है कि केंद्रीय शहरी विकास मंत्री परिषद के अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। तो इसमें देखो जो ये कहा गया है केंद्रीय परिषद इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं, तो ये तो हमारा सही है स्टेटमेंट, ठीक है। लेकिन ये सेकेंड वाला गलत है क्योंकि इसमें पहले जब ये शुरू की गई थी ये उन्नीस सौ चौवन में शुरू की गई थी, ठीक है, केंद्रीय परिषद जो मतलब स्थानीय सरकार के आधार पर थी। लेकिन ये चौवन से आते आते जो अट्ठावन में इसमें क्या किया गया कि ग्रामीण को इसमें ख़त्म कर दिया गया, इसमें केवल और केवल जो नगरीय क्षेत्र को शामिल किया गया अब है, ठीक है। तो ये गलत है। और जो ये फर्स्ट वाली बात की जा रही है तो इसमें जो संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत एक्ट के संसद के एक्ट के द्वारा गठित की जाती है, तो नहीं नहीं नहीं, ये जो है राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा गठित की जाती है, ना कि संसद के एक्ट के द्वारा, ठीक है। तो थर्ड स्टेटमेंट सही है और सारे के सारे गलत हो गए इसमें, तो हमारा सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा 45, इसमें कहा गया कि प्रधानमंत्री द्वारा निम्नलिखित में से किन निकायों की अध्यक्षता की जाती है। तो फर्स्ट है कि राष्ट्रीय एकता परिषद, सेकेंड है कि राष्ट्रीय जल संसद संसाधन पर, परिषद, ठीक है, और थर्ड है वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, और फोर्थ है कि राष्ट्रीय गंगा नदी घाटी प्राधिकरण, ठीक है। तो ये जो चारों के चारों आपको परिषद दिए हुए हैं और प्राधिकरण दिए हैं, इन चारों की जो अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा ही की जाती है, चाहे वो जल परिषद हो, ठीक है, और राष्ट्रीय एकता परिषद है, वैज्ञानिक औद्योगिक अनुसंधान परिषद है, ठीक है, और गंगा नदी घाटी प्राधिकरण है, ठीक है। तो हमारा डी ऑप्शन इसका सही होगा, चारों के चारों की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 46, इसमें कहा गया कि प्रथम लोकसभा से अभी तक सत्रहवीं लोकसभा में महिला प्रतिनिधियों की संख्या सर्वाधिक है, ठीक है। सेकेंड है कि प्रथम लोकसभा से महिला के प्रतिनिधियों में निरंतर वृद्धि हुई है। तो ये निरंतर जो शब्द आ गया ये गलत है, क्योंकि प्रथम लोकसभा में आपको देखने को मिली थी कि ये संख्या जो आपको देखने को मिली थी चौबीस थी, ठीक है। चौबीस महिलाएं पहली जो लोकसभा बनकर आई थी तो उसमें थी उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। लेकिन उसके बाद जब पांचवी लोकसभा का चुनाव हुआ तो उसमें केवल इक्कीस ही औरतें रह गई थी, ठीक है, और इक्कीस महिलाएं ही रह गई थी। तो ये निरंतर नहीं बढ़ा है, लेकिन हाँ ये कह सकते हैं कि पहली लोकसभा से और अब वर्तमान में जो है तो ये बढ़ा है, क्योंकि वर्तमान में जो महिलाएं हैं वो सबसे ज़्यादा हैं अभी तक की जो जो चुनाव हुआ है ठीक है, क्योंकि इसमें आपको जो महिलाओं की अगर हम बात करें तो अठहत्तर महिला जो सत्रहवीं लोकसभा आई है चुन के, तो इसमें आपको देखने को मिली हैं, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट वाला स्टेटमेंट हमारा सही है, ठीक है, सेकेंड गलत हो गया इसमें। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 47, इसमें कहा गया कि प्रवाल त्रिभुज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है ये बताना है, ठीक है। तो कौन सा सही नहीं है, तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो देखो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि पश्चिमी प्रशांत महासागर और हिंद महासागर में अवस्थित समुद्री क्षेत्र है, ठीक है, जो प्रवाल त्रिभुज की बात की जा रही है, और ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था अभी। और सेकंड है कि यह जलवायु परिवर्तन का सामना करने वाला सर्वाधिक संवेदनशील क्षेत्र है। और थर्ड है कि लक्षद्वीप द्वीप समूह प्रवाल त्रिभुज का एक भाग है। तो ये गलत है, ये इसमें ये शामिल नहीं है। इसमें आपको देखने को मिलेगा जैसे फिलीपींस वाला क्षेत्र है, इंडोनेशिया है, म्यांमार है, तिमोर है और सोलो सोलोवन द्वीप है, ठीक है, सुलावेसी द्वीप है, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेंगे, ना कि ये इसमें शामिल नहीं है, ठीक है। और ये विश्व का आपको देखने को मिलेगा जैव विविधता केंद्र देखने को मिलेगा, समुद्री जैव विविधता केंद्र देखने को मिलता है ये। तो ये हमारा थर्ड वाला स्टेटमेंट गलत है। सेकेंड में भी गलत है क्योंकि जलवायु परिवर्तन का सामना करने में ये मतलब इसमें अभी वृद्धि देखी गई है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, ठीक है। तो ये भी गलत हो गया हमारा स्टेटमेंट। और फर्स्ट वाला जो है ये भी आपको देखने को मिलेगा गलत है क्योंकि ये जो हिंद महासागर वाले क्षेत्र में शामिल नहीं है इसका क्षेत्र, इसका जो आपको प्रशांत महासागर का जो पश्चिमी क्षेत्र है वो केवल इसमें शामिल है, ठीक है। तो तीनों के तीनों गलत हैं, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो गया क्योंकि गलत पूछा गया है इसमें। और ये बहुत न्यूज़ में था, तो ऐसे क्वेश्चन जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड होते हैं, समुद्र से रिलेटेड होते हैं, तो ये बहुत जल्दी यूपीएससी पूछती है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा 48, तो इसमें कहा गया कि वित्तीय आपात के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि वित्तीय आपात की घोषणा करने वाली उद्घोषणा संसदों के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से अनुमोदित की जानी चाहिए, ठीक है। सेकेंड है कि वित्तीय आपात की उद्घोषणा को केवल संसदीय अनुमोदन से वापस लिया जा सकता है, ठीक है। तो देखो जो ये अनुमोदन की बात की जा रही है वित्तीय अनुमोदन की, तो ये गलत है। ये देखो जो अनुमोदन होता है ये उसके संसद की आवश्यकता नहीं होती, ये राष्ट्रपति स्वयं वापस ले सकता है, ठीक है। तो ये गलत है। और इसमें जो ये कहा गया है कि विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है, तो नहीं, वित्तीय आपात जो होता है ये दो महीने के अंदर साधारण बहुमत से जो है दोनों सदनों से पास होना चाहिए, तो ये भी हमारा गलत है, दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, तो हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा 49, इसमें कहा गया है कि राज्यसभा में विपक्ष के नेता यानी एलओपी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि उसे राज्यसभा में अपने दल का वरिष्ठतम सदस्य होना चाहिए, ठीक है। सेकंड है कि उसे राज्यसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल का नेता होना चाहिए। और थर्ड है कि उसे राज्यसभा के सभापति द्वारा मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। तो देखो इसके तीन क्वालिफिकेशन होती हैं, एक तो उसे राज्यसभा की सभापति के द्वारा उसे मान्यता प्राप्त होनी चाहिए, ठीक है, और उसे राज्यसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल का नेता होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी दो क्वालिफिकेशन हो गई। तीसरा होता है कि उस जो सदन का वो सदस्य होना चाहिए, ठीक है, <coughs> वरिष्ठतम सदस्य की आवश्यकता नहीं है, सॉरी, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला गलत हो गया, सेकंड और थर्ड सही है, तो हमारा बी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, फिफ्टी क्वेश्चन नंबर। तो इसमें कहा गया कि हाल ही में सुर्खियों में रही सुखना झील क्यों सुर्खियों में थी, इसके बारे में बताना है। तो ए ऑप्शन है कि हाल ही में चंडीगढ़ से सूचीबद्ध रामसर स्थल है, ठीक है। सेकेंड है कि यह मानव निर्मित झील है जिसे आर्द्र भूमि संरक्षण प्रबंधन नियम 2017 के अंतर्गत आर्द्र भूमि घोषित किया गया है। और सी है कि इस झील को जीवित निकाय यानी विधिक व्यक्ति घोषित किया गया है। तो देखो इसका डी ऑप्शन है कि ए और सी दोनों, तो इसके देखो ए बी और सी दोनों स्टेटमेंट सही है क्योंकि ये एक मानव निर्मित जीवंत निकाय है, ठीक है, और इसे विधिक दर्जा दिया गया है इस एक्ट के अंतर्गत, ठीक है, इस नियम के अंतर्गत ये आएगी आपको देखने को मिलेगा जो पर्यावरण संरक्षण एक्ट है उसके अंतर्गत इसको बनाया गया है, ठीक है, उन्नीस सौ छियासी का जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है। और ये फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये रामसर कन्वेंशन की साइट नहीं है, इसको नहीं घोषित किया गया है। हाँ, लेकिन इतना ज़रूर किया गया है कि जो ये मानव निर्मित झील तैयार की गई है ये जो रामसर कन्वेंशन के जो मापदंड है उसी के आधार पर तैयार की गई है, लेकिन अभी तक इसको रामसर साइट घोषित नहीं किया गया है। और रामसर साइट कितनी है इंडिया में ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ये आप लोगों से मैं अपेक्षा करता हूँ कि ऐसा क्वेश्चन तो आप बता ही सकते हैं, ठीक है। और बहुत ज़्यादा अभी न्यूज़ में था तो ये आप लोग जानते ही हैं, और इतना तो यार पता ही होना चाहिए आप लोगों को। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और शेयर ज़रूर करें यार, ठीक है। यार थोड़ी मेहनत लगती है तो उसका थोड़ा सा तो आपसे ये हर्जाना मैं ले रहा हूँ, इसके लिए कुछ भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। कि यही यार होता है कि मोटिवेशन मिलता है आप लोगों से, यही एक हम लोगों का मतलब ज़रिया होता है कि आप लोगों से इंटरेक्ट करें, आप लोग प्रमोट कर रहे हैं चीज़ों को, देख रहे हैं, तो उसमें और ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में हम काम करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोग हमारी इस बात का, आप इस बात को ज़रूर फॉलो करेंगे, ठीक है। आपसे बहुत अपेक्षाएँ हैं मुझे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।